हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज हम पढ़ने वाले हैं सामान्य विज्ञान के लिए महत्वपूर्ण one liner MCQ. शरीर के अंदर रक्त को जमा जमने से रोकता है, इसका आंसर है हेपेरिन नामक प्रोटीन। हेपेरिन नामक प्रोटीन का उत्पादन होता है, इसका आंसर है यकृत में, यकृत द्वारा। रक्त को थक्का जमने में सहायक होता है, इसका आंसर है प्लेटलेट्स। रक्त का थक्का जमने में प्लेटलेट्स सहायक होता है। प्लेटलेट्स की मृत्यु होती है, इसका आंसर है प्लीहा में। रक्त का थक्का जमने में सहायक विटामिन के विटामिन के होता है। रुधिर का तरल भाग होता है प्लाज्मा। रक्त का कितना परसेंट भाग प्लाज्मा होता है, इसका आंसर है फिफ्टी फाइव परसेंट। पदार्थ की चतुर्थ अवस्था है प्लाज्मा। रक्त में पाए जाने वाली धातु है लोहा। ब्लड बैंक कहलाता है प्लीहा, जिसे हम स्पेलिन भी बोलते हैं। आरबीसी का कब्रगाह शमशान है प्लीहा। ब्लड बैंक में रक्त को सुरक्षित रखा जाता है 40 डिग्री फ़ारेनहाइट पर। रक्त समूह होते हैं ए, बी, ए बी और ओ। रक्त समूह की खोज की थी लैंडस्टीनर ने। सर्वदाता रक्त समूह है ओ, सर्वग्राही रक्त समूह है A B. R H factor संबंधित है रक्त से। आर एच फैक्टर के खोजकर्ता का नाम है लैंडस्टीनर एवं बीनर। रक्तचाप नियंत्रित होता है एड्रिनल ग्रंथि से। रक्त को शुद्ध करता है वृक्क मतलब किडनी। रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया है डायलिसिस। मूत्र का निर्माण होता है वृक्क में। वृक्क मतलब किडनी का भार होता है 150 ग्राम। मानव गुर्दे मतलब किडनी में बनने वाली पथरी होती है कैल्शियम ऑक्सलेट की। रक्त एक विलयन है, क्षारीय, क्षारीय विलयन है। रक्त का पीएच मान होता है 7.4। रक्तदाब मापने वाला यंत्र है स्फिग्मोमैनोमीटर। स्फिग्मोमैनोमीटर। सर्वप्रथम रक्त परिसं-, परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किया था विलियम हार्वे ने। शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी कहलाती है शिरा। हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी कहलाती है धमनी।
हृदय की धड़कन का नियंत्रक है पेसमेकर। जराविक साथ है कृत्रिम हृदय। शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन रक्त द्वारा होता है। पित्त होता है पीले हरे रंग का क्षारीय द्रव्य। पित्त मतलब बाइल का पीएच मान होता है सेवन पॉइंट सेवन। पित्त स्रावित होता है यकृत द्वारा। यकृत मतलब लीवर में भविष्य के लिए भंडारित रहता है विटामिन ए। पित्त मतलब बाइल जमा होता है पित्ताशय में। हाइड्रोफोबिया रोग होता है कुत्ते के काटने से। हाइड्रोफोबिया रोग विषाणु द्वारा होता है। विषाणु की खोज की थी इवानोवस्की ने। विषाणुओं का अध्ययन है वायरोलॉजी। रानीखेत बीमारी फैलती है वायरस के द्वारा। जंतुओं में होने वाली फूड एंड माउथ रोग होता है विषाणुओं के कारण। कवकों का अध्ययन कहलाता है माइकोलॉजी।